नमस्ते दोस्तों, मार्बल फ्लोरिंग जीते अन्द शोमा में आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में आपको एक किच्छन की बहुत ही प्यारी डियान दिखूँगा और उससे आप आइडिया भी ले सकते हैं अपने गर के लिए और यह देख लिए अलमारी और यह जो किच्छन आप देख रहे हैं अब जो फ्लोरिंग में ग्रेनाइट की फ्लोरिंग लगाई हुई है क्या रिजन है ग्रेनाइट की फ्लोरिंग लगाने का रिजन यही है कि ग्रेनाइट का पत्तर एक हाड़ पत्तर होता है और इस पे अगर हल्दी या कुछ भी गिड़ जाता है तो आप आसानी से साफ कर सकते हैं कोई इस पे दाग नहीं आएंगे जैसा कि प्रंट में आपने पीछे में देखा इटालियन मार्बल की फ्लोरिंग लग रही है तो वो फ्लोरिंग कंट्यूनिस नहीं करके यहां पे ग्रनाइट करका और टाइल्स का भी आप आईडिया ले सकते हैं यहां दो कलर की टाइल्स यूज कर रखी है आमने सामने की दिवारों में ग्रे कलर की टाइल्स और बीच में तोड़ा यह चेक्स टाइप डिजाइन अब तो इसकी जो इसकी का यह इस्टेन है उसकी कंपनी ने सो साल की गारंटी ले रखी है सो साल तक कुछ खराब नहीं होगा अब जैसा कि देख सकते हैं ग्रेनाइट यह ब्रेकपाश टेपल हमने बनाया है अभी क्या हम अगर क्लीन अच्छा नहीं करते हैं तो यह मिट्टी जम जाती है और यह देखिए इसकी थिकनेस कम करके 15 mm की थिकनेस करके यह फ्रेंट में अगर कई पानी गिर जाए या आप गेस पर दूद उबाल रहे हैं तो भी यह इसकी सेप्टी के लिए पनीचर के ल कोलर की फ्लोरिंग लगा रखी है क्रेमा मार्फिल इस फ्लोरिंग का नाम है और यह चिमनी का आइडिया भी आप ले सकते हैं यह देखते चिमनी यह आएगी अभी चिमनी लगा ही नहीं है तो धन्यवाद दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और च